हेलो दोस्तों आपका स्वागत एक नए वीडियो में आज की वीडियो में आपको बताना लाओं भी वो भी फोटी एफाइब जी में किस तरह से आप अपने मोबाइल के लोग की स्क्रीन पर अपना नाम लिख सकते हैं अलबेज ऑन स्क्रीन सेटिंग कर सकते हैं दोस्तों आपको अपने स्क्रीन पे सब दिखाई देगा नुश्कर दोस्तों मैं हुरोज जैस्वाल आप देख रहे हो टेकनिकल आर्जम दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं ऑलबेज ओन डिस्प्ले यानि कि जब भी आप मोबाइल लोग करके रख देते हो तो आपकी स्क् स्क्रीन बंद होने के बाद भी आपकी स्क्रीन पे ओल्बेज ओन ओ रहे तो इसके लिए आपको यह डाउनलोड कर लेना है जिसका नाम है इसका रेटिंग देख लिए रेटिंग 4.2 का रेटिंग है और इसका नाम है यह ओ ओन डिस्प्ले तो प्लेस्टोर से दोस्तों अप्लेकेशन डाउनलोड कर लेना है जिसके आपकी मोबैल में डाउनलोड हो जाता है डाउनलोड होने की बाद दोस्तों 2-4 पर्मिशन का और आपको क्या करना है पर्मिशन देना है पर्मिशन देने के बाद कुछ शेटिंग है और में आपको बता देता हूं किस तरह से आप Shating कर सकते हैं जैसे आपका mobile अगर बन करते हो अगर आप कोई नाम लिख करता हो अपना लिखना चाहते है बन करने मैं इसको open करता हूं application को और open करने के बाद दिखाता हूं किस तरसे आपको permission देना है चलिए हमार up application open करता हूं कि यहांप accept डिदे कर कर दीना चलिए हमने accept के एक बार ऐघद कलिक करता हूंthem चलिए हमने कलिक कर दिया फिर यहां पर allow कर देना है आपको तो मैं यहां पर क्या करता हूं allow कर देता हूं allow करने एक बाद इस सीध है आ जाएगा आपके application वाला option में जहां से आपको permission देना है कि आप यूज कर सके इस तरह permission मेंने दे दिया फिर से एक बार allow मांग रहा है तो चलिए हम notification के लिए तो यहां पे एक बार और आपको permission देना पड़ेगा चलिए यहां से भी notification वाला पर भी allow कर दिये ठीक है यहां से दो जगे से हमने permission दे दिया इस तरह आपको भी दे service पर क्लिक करना है देख रहे हैं दोस्तों service में क्या क्या यह सब option दिया है इस सारे service जैसे दिया दोस्तों आपको ऐसे same ही रहने देना है कुछ भी इसमें changing नहीं करना है चलिए दूसरा दोस्तों दे दिया है watch watch face customize दोस्तों चलिए दूसरा option पर हम क्लिक करते हैं तो आपके दूसरे option पर क्लिक करके अंदर आ है तो यहां पर दिया इसका साइज आप जो आपकी मोबाइल के स्क्रीन पर मतलब जो घड़ी दिखाई देगा वाच उसकी साइज आप कितना बड़ा छोटा रखना चाहते अपने इसाप से आप एड़िस्ट करके सेट कर सकते हैं पहला हो गया दूसरा दिखा रहा है दोस या पहला ही रहने देते ठीक है यह पहला हो गया और दूसरा आ रहा है दोस्तों जो आपकी मोबाइल में वाच यानि की घड़ी जो लिखा रहेगा एक घंटा जैसे की टाइम लिखा रहता है एक बचके 35 मिनट अगर ओ टाइम का भी आप कलर चेंज करना चाहते हैं तो यह यहां पर दिया ओप्शन दोस्तों यहां पर कलर आप अपने हिसाप से सेट कर सकते हो तो चलिए हम इसमें रखें ग्रीन रहने देते ठीक है यह तीसरा आता है दोस्तों मिनट यानि कि मालेजी एक बचके 35 मिनट हो रहा है अगर उसका मिनट का कलर आप चेंज करना चाहते ह आप अपने उस मिनट का कलर अपने हिसाप से at Black कर देना है दोस्तों कि इसके आगे दिया है सकेंड जो आपके मुबाइल में सेकेंड चल् σक्पा रहता है मुष्थ सब्सक्तलब meditation तो यहां पे नीचे दिया है इस पर आपको पर मिसर दे देना है फिर आपके मूबाइल में चालो हो जाएगा फिर बेक आजाते बेक आजाने के बाद दोस्तों आपको ऊपर दिया है एक कॉल वाला और वाच का दोस्तों यहां पर इस सब घड़ी दिया हुआ है इस तरह से आप अपने मोबाइल की स्क्रीन में सेट कर सकते हैं पहला है दूसरा नीचे आपको इस सब प स्क्रीन पर घड़ी सेट हो गया और आपकी इस क्रीन अगर आप अपने नाम लिखना चाहते इसमें तो नाम भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं नीचे नीचे आजाने क्बाद याँ पर दिया है डिटल साइज अगर डिटल साइज आप कम बेस करना चाहते तो अपनी साब से आप digital fight set कर सकते हैं दूसरा दिया है यह आपको horse color यानि कि उसका color आपको बताया था उस तरह से आप अपने घंटे का यानि कि कितना घंटा कितना हो रहा है वो आप चेंज कर सकते हैं फिर आपको नीचे आ जाना है यहां पर दिया है on screen memo यानि कि screen पर आप जो भी अपना नाम लिखना चाहते हैं तो यहां से आप दोस्तों फिलाल मेंने लिखा है टेकनिकल आर्जेम तो दोस्तों इस तरह आप अपनी जगह इसके जगह पर आप अपना नाम लिख सकते हैं जैसे आप अपनी screen बन करेंगे तो वहां पर time betty और साथ में आपको ऐसा जो भी आप आ नाम दिखाई दे गा दोस्तों इस तरह से आप अपना नाम लिख सकते हो और यहां पर tekkz का color दिया है आप जो color चाहे है औंव incarnation आप सेट कर सकते हो मैं पीदा कर देता हूं दोस्तोंbernate data mix अब में आपको दिखाता हूं अपने इस century दोस्तों आप-पी मेरे dispersion प्लिखरे थ किस तरह से color दिखाई दे रहा है किस तरह से set हो गया है तो दोस्तों सेम आपके mobile पर भी ऐसे ही शो करेगा तो आप application डाउलोड कर लिजे और इस तरह से setting कर लिजे फिर आपको अपने screen पर सब दिखाई देगा